गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, मैं आपके साथ Anoop sihag एक और नए लेक्चर के साथ। हम शुरुआत करें अपने कोर्स की, उससे पहले आपका स्वागत है आपके YouTube channel math by Anoop Sihag में। लॉकडाउन के दौरान अपने सिलेबस की तरफ आगे बढ़ते हुए हमारा चैप्टर स्टार्ट था बेटा inverse trigonometrics Function. सात मार्क्स का काम आएगा फाइनल पेपर में। कल जो हमने क्वेश्चन करवाए उनमें से कई बार क्वेश्चन चार मार्क्स का बेटा आता है, पक्का चांसेस है उसी में से आता है, या एक क्वेश्चन और हमारे पास इस एक्सरसाइज का लास्ट फोर्टीन या फिफ्टींथ, तीन ही ऐसे क्वेश्चन है जिनमें से चार मार्क्स का एक क्वेश्चन उठाया जाएगा। उसके अलावा एक दो का होगा और एक एक मार्क्स का होगा। अगर हम फिफ्थ लेक्चर की ओर बढ़ें उससे पहले बेटा हमारे पास टेन इनवर्स के क्वेश्चन चलेंगे। आज आज हम आपको बताएंगे किस तरह इनवर्स में टर्म चेंज होती है। जैसे ट्रिग्नोमेट्रिक की लिखेंगे पहले तो साइन थीटा होता है वन बाय कोसिकेंट थीटा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर ट्रिग्नोमेट्रिक रेशो में ये वैल्यू पलट जाती है, ये थीटा होता है और इसके पास जो होती है बेटा वो वैल्यू होती है। मान लो कोई वैल्यू तीस डिग्री पर वन बाय टू आई, अगर थर्टी डिग्री की बात करूँ मैं तो ये साइन इनवर्स वन बाय टू हो जाता है। ये जो होती है ना, ये क्या होती है, वैल्यू होती है। इसी तीस डिग्री पर कोसिकेंट क्या लिखा जाता है, टू लिखा जाता है। क्या कहना चाहता हूं मैं, तीस डिग्री पे साइन को तो साइन इनवर्स वन बाय टू लिखा जाएगा, तीस डिग्री पर कोसिकेंट इनवर्स को टू लिखा जाएगा। सिमिलरली ऐसे ही साइन इनवर्स एक्स, एक्स का मतलब बेटा कोई वैल्यू इक्वल होगी कोसिकेंट इनवर्स में जब जाएंगे, क्योंकि इन दोनों थर्टी थर्टी के इक्वल है, थर्टी डिग्री ये है, थर्टी डिग्री ये, अगर दोनों इक्वेशन को मैं इक्वल रखूं तो क्या रिजल्ट सामने आएगा, साइन इनवर्स वन बाई टू किसके इक्वल है, कोसिकेंट इनवर्स टू के, ठीक है। अगर इस वैल्यू को मैं एक्स नाम देता हूं तो वो वाली पूरी क्या बन जाएगी बेटा, वन बाई एक्स। अगर मैं वन बाई टू को क्या नाम दूं, एक्स दूं, तो वन बाई टू एक्स हो गया और वहाँ पे टू है, टू की वैल्यू देखो क्या आ जाएगी, वन बाई एक्स, तो cosecant inverse one by x. समझे, साइन इनवर्स से कोसिकेंट इनवर्स में ये term one by cosecant inverse नहीं लिखी जाएगी, इसकी वैल्यू पलट दी जाएगी। आई ये बात समझ में। सेम ऐसा ही टेन इनवर्स एक्स है तो बेटा उसको क्या लिखा जाएगा, cot inverse one by x. Same ऐसे ही सीकेंट इनवर्स एक्स है, उसको क्या लिखा जाएगा, cosecant inverse one by x. तीन टर्म आ गई आपके पास।
तीन फार्मूले हैं। और उल्टा cosecant inverse, cosecant inverse x है तो साइन इनवर्स क्या लिख सकते हैं, वन बाई एक्स। हम ऐसे भी लिख सकते हैं, अगर आपसे पूछा जाए कोसिकेंट इनवर्स एक्स है तो आप उसको sine inverse one by x लिख सकते हो, ठीक है। वहाँ पर ट्रिग्नोमेट्रिक रेशो ही चेंज हो जाता था, लेकिन बेटा इनवर्स में वो वैल्यू क्या होती है, चेंज होती। सेम थर्टी पे वैल्यू ये शो कर रहा है, ये शो कर रहा, तो हमने देखा ये इसका रिवर्स हो जाता बस। अगर ये एक्स है तो ये क्या लिखा जाएगा, वन बाय एक्स। तीन तो ये बातें याद रखनी है, ठीक है। हमारे पास आगे बढ़े उससे पहले ये टर्म पहले ही बता देनी थी, लेकिन हमने क्या किया, पूरे जो इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक की टर्म है जैसे कंसेप्ट है वैसे क्या है आपके फार्मूले आए हैं। लेकिन जब आपकी ट्रिग्नोमेट्रिक कंप्लीट हो जाएगी तो एक लेक्चर में मैं सारे के सारे फार्मूले बना दूंगा, क्योंकि एक्सरसाइज कंप्लीट करने के बाद आप निचोड़ देखना भाई, बस इन्हीं फार्मूलों का क्या है यूज है। अगर मैं पहला ही लेक्चर सारे फार्मूलों का बनाता तो फिर आधे बच्चे उनको याद करने में लगे रहते, फिर हम क्वेश्चन अलग वे से करते। जैसे क्वेश्चन आए हैं वैसे ही मैंने फार्मूले आपके साथ के साथ चले, इसीलिए तो हम दो दो तीन तीन क्वेश्चन कर रहे हैं, ठीक है। फिर तो ऐसा होता कंसेप्ट एक दिन में सारे फार्मूले और दो दिन में सारी एक्सरसाइज हो जाता चैप्टर कंप्लीट, क्योंकि अब ज़्यादा समय साथ में ये बातें समझाने में भी लग रहा बेटा। तो एक फार्मूला और बनाता हूं मैं आपके पास, फार्मूले बना रहे हैं आज तीन, तो ये होगी वैल्यू। फार्मूले बना किससे रहे हैं, पीछे जो बात वन की पढ़ी है ना, वन की कहानी को थोड़ा सा ट्विस्ट, थोड़ा सा उसमें चेंज कर देते हैं, इनवर्स की कहानी बन जाती है। याद तो ये पहले की थी, बस अब समझना, अच्छा साइन इनवर्स को कोसिकेंट इनवर्स ऐसे बदलते हैं, टेन को कोट इनवर्स में ऐसे लिखते हैं और सीकेंट को कोसिकेंट इनवर्स में वन बाई एक्स। नई बात तो कुछ नहीं, बस थोड़ा सा समझा कि इनवर्स में इनकी वैल्यू को इन्वर्ट कर देते हैं। अब मैं बात करूं टेन ए प्लस बी का फार्मूला, प्लस वन का है जो, tangent A plus tangent B one minus tangent A tangent B. इस फार्मूले के ऊपर बहुत सारे क्वेश्चन हैं। एक टेन का होता है, यहाँ से टू टेन इनवर्स का बनाएंगे, तीन या चार फार्मूले बना के चलेंगे इसके ऊपर। देखो tan A plus B, tan A plus tan B one minus tan A into tan B. क्या होगा अगर मैं ए की जगह टेन थीटा रख दूं या एक्स रख दूं, ए की जगह तो मैंने टेन एक्स रख दिया और बी की जगह ये ऐसे कर लेते हैं, ए की जगह नहीं बेटा, इस टेन ए की जगह तो हमने एक्स रख लिया और टेन बी की जगह y रख लिया। इनवर्स में जा रहे हैं हम, किस में जा रहे हैं, इनवर्स में। तो देखिए क्या होगा, ये टर्म इधर आएगी, लेकिन टेन ए को तो हमने क्या बोल दिया x, टेन बी को क्या बोल दिया y, one minus tan A x tan B y. यहाँ तक की कहानी तो समझ में आ गई आपके। टेन है बाहर, ए को क्या बोलेंगे, क्या बोलेंगे बेटा, tan inverse x, tan inverse x, tangent inverse x. B को क्या बोलेंगे, बी किसके इक्वल आ जाएगा, टेन इनवर्स वाई के, टेन इनवर्स वाई। अब सोचोगे भाई इस टेन से ये कट जाए, नहीं होगा, ये वाला टेन इधर जाकर बेटा क्या हो जाएगा, टेंजेंट इनवर्स हो जाएगा। X plus y one minus x y, tangent inverse x plus के टेंजेंट इनवर्स वाई। ये आइडेंटिटी आपने अब याद रखनी है। वहां पर टेन ए प्लस बी था, यहाँ पर बेटा tan inverse x plus tan inverse y का फार्मूला पूछा जाएगा, हम उसको tan inverse x plus y one minus x y लिख सकते हैं। ठीक है, अगर यहाँ पर माइनस आ जाए तो ये बेटा माइनस का आ जाएगा और ये किसका आ जाएगा, प्लस का आ जाएगा। आगे ये फार्मूला समझ में, tan inverse x plus tan inverse y का। अगर यहाँ पर दोनों वैल्यू सेम हो जाती है, x और y बेटा आपस में इक्वल हो जाए, एडिशन की बात करूं, सब्ट्रैक्शन पे तो ये रिजल्ट जीरो हो जाएगा। अगर x और y इक्वल है तो एक x और एक x कितने हो गए, दो टेन इनवर्स x की टर्म होगी। समझ में कैसे आई, इसको x लिख दिया, एक और एक दो तो two n two tan inverse x हो गई। और यहां पर देखिए क्या हुआ, टेंजेंट इनवर्स x और ये भी x, टू एक्स और वन माइनस के एक्स स्क्वेयर, ये आपके पास टू टेन इनवर्स एक्स का फार्मूला हो गया। तो जो फार्मूले अब आपने याद रखनी है आज, tan inverse x plus y, tan inverse x plus y, plus one में था ट्रिग्नोमेट्री में बेटा टेन एक्स प्लस वाई या ए प्लस बी का, यहाँ पे tan inverse x plus tan inverse y का तर्ज वैसे ही है, ऊपर तो एक्स प्लस वाई था लेकिन उसमें यहाँ पे एक्स प्लस वाई और नीचे प्रोडक्ट। ठीक है, तर्ज वही है लेकिन इसके सुर बदल दिए। ठीक है, ऐसा नहीं भाई सॉन्ग तो हरियाणवी कुछ हो, माता के भजन उस पर भी चलने लग जाते हैं, हनुमान जी की आरती उस पर भी सॉन्ग बना देते हैं, ट्यूनिंग वही रहती है लेकिन फॉर्मेट क्या हो जाता है बेटा इसका चेंज। इनवर्स में ऐसा हुआ, ये समझ लेना।
इन सब का टेन निकाल दिया, इनवर्स बना दिया, A B one minus A B, देखो x plus y one minus x y, A plus B था इसमें, ये टेन इनवर्स इसके साथ भी और टेन इनवर्स इसके साथ भी आ जाए। समझना है, मैथ नहीं कहता ऐसे, मैथ तो ऐसे कहता जो हमने बनाया, आपने बस वो तर्ज अप्लाई करनी इस पर। और अगर ये दोनों इक्वल हो जाए तो टू टेन इनवर्स एक्स का हो जाएगा बेटा, उसका फार्मूला है टेन इनवर्स एक और एक दो एक्स और वन माइनस के एक्स स्क्वेयर, ठीक है। टू टेन इनवर्स एक्स के तीन फार्मूले हैं, टू टेन इनवर्स एक्स के तीन फार्मूले हैं, क्योंकि ये कोस साइन टू थीटा का, कोस टू थीटा का और टेन टू थीटा का सबके तीन फार्मूले हमने पहले पढ़े थे। ये तो साफ कर दें फार्मूला काम आना अब तो, अब आपने वो याद रखना बेटा, tan inverse x plus tan inverse y, ठीक है। बहुत जगह अब क्वेश्चन जो आगे चलेंगे, बहुत सारे क्वेश्चनों में टेन का फार्मूला ही यूज होगा, एक्स प्लस वाई का और टू टेन इनवर्स एक्स का। टू टेन इनवर्स एक्स के तीन फार्मूले हैं, ये तीनों फार्मूलों का क्या होगा आपके पास यूज होगा। क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं, एक आपके सामने, मतलब ये किस फार्मूले की बात कर रहा हूं मैं, साइन टू थीटा का भी एक फार्मूला होता था, कोस टू थीटा का भी एक फार्मूला था और टेंजेंट टू थीटा का भी एक फार्मूला था। सबका रिजल्ट टेन की टर्म में था बेटा, टेन इनवर्स, ठीक है, ये टेन इनवर्स नहीं, टेन वन माइनस के टेन स्क्वेयर थीटा और वन प्लस के टेन स्क्वेयर थीटा, इस तरह का था। एक एक मिनट, सबसे पहले हम ये लिखते हैं क्योंकि यहाँ से वो फार्मूले बना देंगे हम। Two tan theta one minus के टेन स्क्वेयर थीटा, ये कहाँ से बना पता है, टेन ए प्लस बी से ही बना था, जो टेन ए प्लस बी है ना उसी से बना था। ए और ए, एक और एक दो बन गए थे, और वो tan A plus tan B था, दो टेन और वन माइनस टेन स्क्वेयर, ये बन गया था बेटा। अब इससे मैं साइन बनाना सिखाता हूं आपको। टेन का टेन बनता किससे है, साइन बाय कोस से। जो टेन का ऊपर वाला हिस्सा है वो साइन की वजह से आता है, इस हिस्से पे हक किसका है, साइन का है, इस हिस्से पे हक किसका है, कोस का है। किस पर हक है कोस का, वन माइनस के टेन स्क्वेयर थीटा, क्योंकि टेन में ऊपर साइन होता है नीचे कोस होता है, ये साइन का हिस्सा समझ लेना है कोस का। मैथ नहीं कहता, हमने ट्रिक बना ली इसी फार्मूले से याद करने की। टेन टू थीटा ये कैसे बना, अगर यही लिखना है तो tan A plus tan B वन माइनस का टेन ए टेन बी। कुछ नहीं किया बेटा, इस फार्मूले में ए और बी की वैल्यू थीटा थीटा रख दी, एक और एक दो थीटा तो ये हो गया, थीटा यहाँ रख दिया, थीटा यहाँ रख दिया, एक और एक दो टर्म ये होगी और थीटा की ये और थीटा की ये प्रोडक्ट होके क्या हो गया, थीटा स्क्वायर हो गया। बस ऐसे बना टेन टू थीटा का। इसी से ऊपर का हिस्सा साइन में और नीचे वाला हिस्सा कोस का, दोनों को one plus tan square theta से डिवाइड कर देंगे। ये था साइन टू थीटा का, कोस टू थीटा का और आपके पास टेंजेंट टू थीटा का। लेकिन अब इनवर्स में उल्टा हुआ, सारे टू टेन इनवर्स के आते हैं क्योंकि वहां पे थीटा की जगह हम टेन इनवर्स, सब में टेन थीटा ना जो, हम उसको क्या रखते हैं बेटा, एक्स रखते हैं। तो यहाँ पे एक्स आएगा तो इस थीटा की जगह टेन इनवर्स क्या बन जाता है, एक्स, इसलिए सब में टू टेन इनवर्स आगे आएगा। इसमें तो क्या था, साइन था, कोस था, टेन था, लेकिन सबका रिजल्ट टेन में था। इसमें उल्टा है बेटा, टू टेन इनवर्स सबके आगे लिखा होगा, एक साइन इनवर्स में रिजल्ट चला जाएगा और एक कोस इनवर्स में रिजल्ट चला जाएगा। अब फार्मूला देखो कैसे लिखेंगे, ये तो याद हो गया, इससे बना है। उसी तरह समझना है टेन के ऊपर वाले हिस्से के ऊपर किसका अधिकार है, साइन का, नीचे वाले हिस्से के ऊपर किसका अधिकार है, कोस का, और दोनों को वन प्लस एक्स स्क्वायर से क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे। ठीक है, tan inverse x plus y का फार्मूला हो गया, टू टेन इनवर्स एक्स का हो गया, टू टेन इनवर्स एक्स का साइन की टर्म में, टू टेन इनवर्स एक्स का बेटा किसकी टर्म में, कोस की टर्म में। ये फार्मूले हो गए। अब इन फार्मूलों के ऊपर हम क्वेश्चन करें, उसके बाद मतलब पहले इनके ऊपर बता दें। अब दो फार्मूले और भी रह गए, एक साइन इनवर्स एक्स का और एक साइन इनवर्स वाई का। फार्मूला मैं लिख देता हूँ बेटा, एक और बना देते हैं साइन ए प्लस बी से। साइन ए प्लस बी का क्या होता है, sine A cos B plus cos A sine B. ये तो सबके याद होगा, sine A cos B cos A sine B. इससे हम इनवर्स बनाएंगे। ऐसा ही यहाँ पर होता है, साइन ए को तो हम एक्स समझ लेते हैं और साइन बी को क्या समझ लेते हैं, वाई। साइन को ही इनवर्स का जब कोई फार्मूला होता है, अगर हम उसको साइन की टर्म में जवाब देना चाहें तो सारे का सारा रिजल्ट किस में लेके आना पड़ता है बेटा, साइन में। इसको ऐसे लिखा जाएगा, मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, साइन ए कोस बी को लिख दूँ वन माइनस के sine square B, cos A को लिख दूँ वन माइनस के साइन स्क्वायर ए और साइन बी। है तो वही कहानी है, तो सेम आपका।
कोस बी को बदल दिया, साइन बी को बदल, इसको कोस ए को बदल दिया। मैंने साइन ए को तो एक्स कह दिया, ये तो बन गया बेटा एक्स, और रूट में वन माइनस का वाई स्क्वायर, ये one minus x square root वाला मैं पीछे लिख देता हूँ, और साइन बी को क्या बोला है वाई, ये आगे लिख देता हूँ, और यहाँ वाला जो साइन है इधर वो आएगा बेटा, इस सारे रिजल्ट के बाहर किसका काम करेगा, इनवर्स का। तो ये वाला साइन जब यहाँ पर इनवर्स लेंगे तो ये क्या बन जाएगा, साइन इनवर्स। ए बचा और यहाँ पर क्या बचा, बी बचा। ए की वैल्यू देखिए क्या आएगी, साइन इनवर्स एक्स, बी की वैल्यू क्या आएगी, साइन इनवर्स वाई। तो यहाँ पे रख दो sine inverse x plus sine inverse y, तो उसका ये फार्मूला है। एक फार्मूला और आ गया अपने पास, sine inverse x plus sine inverse y, sine inverse x root में वन माइनस वाई स्क्वायर और प्लस के वाई रूट में one minus x square. Same एक ऐसा ही कोस इनवर्स का बनाते हैं, उसमें कोस इनवर्स एक्स, अगर मैं उस फार्मूले की बात करूं बेटा, cos inverse x plus cos inverse y का बनता है वो, वो बन जाता है cos inverse x y, plus है तो minus one minus x square one minus y square. एक सोचने वाली बात ये हुई, इसमें तो एक रूट वाली टर्म आती है और एक किसकी आती है बेटा, बगैर रूट की टर्म आती है। किसकी टर्म आती है, बगैर रूट की टर्म आती है। ऐसा क्या हुआ, क्योंकि इसमें एक साइन है, एक कोस है, कोस साइन में जाता तो रूट में स्क्वायर करना पड़ता। और कोस वाला फार्मूला याद है, कोस ए प्लस बी का, cos A cos B, cos A plus B का, cos A cos B minus sine A sine B. ठीक है, इसमें दोनों टर्म कोस की है, इकट्ठे आ गए एक्स वाई, दोनों साइन की है, दोनों साइन को जब कोस में ले गए तो रूट के साथ वन माइनस एक्स स्क्वायर और क्या आया होगा बेटा आपके पास है वन माइनस का वाई स्क्वायर। ठीक है, वन माइनस के एक्स स्क्वायर रूट में और वन माइनस के वाई स्क्वायर किस में आया होगा, रूट में आया होगा। आगे देखो, ये हमारे फार्मूले आज के जो क्वेश्चन करने उनके हिसाब से भी होंगे, कल जो क्वेश्चन करेंगे उनके हिसाब के भी होंगे। आगे के जो क्वेश्चन चलेंगे फार्मूले अब कम रहेंगे, जितने फार्मूले पढ़े बेटा उन सब का क्या आगे यूज है।
तो मैं अभी एक ऐसा lecture बनाऊंगा जब इनवर्स पूरी हो जाएगी ना, क्योंकि फिर आप आकलन करोगे तो आपको ये पता चल जाएगा इनवर्स में ये ये बातें याद रखनी है। अगर मैं पहले ही दिन सारे फार्मूले करा देता और फिर कहता इनवर्स करेंगे, आधे से ज़्यादा का तो मन ही उतर जाता, भाई इतने फार्मूले और याद कैसे करें। अब पता भी नहीं चला, धीरे धीरे हमने हर रोज़ एक एक दो दो बातें सीखी हैं। ट्रिग्नोमेट्रिक्स को किस में बदल दिया, इनवर्स में बदल दिया। और ये बात मैंने बताई थी बेटा, इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक में एक वीक तो लगे लगेगा, ज़्यादा भी हो सकता है। एक वीक मैंने कहा था, तो कम से कम ये मानो अगर इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक नौ lecture में भी पूरी कर लेना हमने, बहुत बड़ी बात है, क्योंकि उसके फार्मूले का कंसेप्ट और साथ में क्वेश्चन, वो बात बहुत बड़ी हो जाती है। तो हम क्वेश्चन की तरफ बढ़ें। एक है साइन इनवर्स साइन एक्स, ये कल वाले क्वेश्चन का एक पार्ट है, शायद किसी बच्चे से ना हुआ हो तो मैं पहले ही बता देता हूँ, अभी तक प्रॉब्लम तो किसी की आई नहीं है। साइन एक्स प्लस के cos x by root two है, दोनों के साथ अलग अलग डिवाइड कर दिया, ठीक है। सोल्व करना है भाई, इसका शायद रिजल्ट था क्या था वो पता नहीं, आगे प्रूव करना क्या करना है, प्रूव करना होगा तो आंसर दे रखा हो, नहीं अदरवाइज आंसर आ जाएगा। अब अपन देखिए भाई साइन इनवर्स है, ऐसे तो कर नहीं सकते, साइन इनवर्स इसके साथ भी, साइन इनवर्स इसके साथ, ये ए है और ये क्या है, बी है। फिर हमने देखा कि अंदर वाले से ही कुछ ऐसा प्रोडक्ट, ऐसी टर्म लेके आए जिससे साइन इनवर्स से साइन की टर्म क्या हो जाए बेटा, कैंसिल हो जाए। क्या हो जाए, साइन इनवर्स से साइन की टर्म क्या हो जाए आपके पास, कैंसिल हो जाए। कुछ ऐसा सोचें। अब फिर भाई हम सोचा भाई एक साइन कोस है, फिर तो हमें फार्मूला याद करना पड़ेगा। ऐसा कौन सा फार्मूला है जिसमें साइन और कोस की टर्म आती है, वो होता साइन ए प्लस बी का। अभी भी लिखा था sine A plus B, sine A cos B plus cos A sine B, ये हो formula sine A cos B cos A sine B. हमने देखा अगर ऐसी ऐसी तस्वीर हमारे सामने रख दी जाए तो हम उसको साइन ए प्लस बी में कन्वर्ट कर सकते हैं। ऐसी ऐसी तस्वीर हो, लेकिन उस तस्वीर में छुपा हुआ कुछ हिस्सा है। आपको याद है कुछ इस तरह के क्वेश्चन आया करते छोटी क्लासों में थे जब, और फिर यहाँ आंसर में भी कुछ होता था गायब, क्या थ्री आ गया, एक आ गया, कुछ ऐसा होता था, माइनस करने होते या प्लस करने होते कि क्या आएगा। तो यहाँ पे भी कुछ लिखा होता भाई सेवन आ गया, तो इनकी जगह भरनी थी। अब ऐसा इसने कर दिया, आधे आधे टुकड़े दे दिए, बाकी हिस्से को हमें सोचना पड़ेगा कि साइन बनाना है तो इस हिस्से के पास क्या होना चाहिए। अब बोले भाई sine A plus B formula क्या होता है, बोले एक साइन की टर्म एक कोस की। ये बोले साइन तो हमारे पास है, एक किसकी टर्म चाहिए बेटा, कोस की। तो वन बाई रूट टू को क्या लिखें, कोस में बदलना है इसको, साइन में नहीं बदलना, कोस में सोचना है। कोस पैंतालीस, तो इसको मैं क्या सोचूंगा, साइन पाई बाय फोर। गलत सोच लिया क्योंकि एक साइन की तो है, किसकी टर्म सोचेंगे बेटा, कोस की। Sine x plus one by root two sine pi by four और कोस एक्स। तस्वीर हमारे सामने ये आ गई, इस तस्वीर का रिजल्ट ये है। और बाहर बैठा है साइन इनवर्स, इसको ख़त्म करने के लिए जैसे ही ये साइन इनवर्स बनेगा इसकी मुंडी को धड़ से अलग कर देगा बेटा। पहले मुंडी बनाओ, तैयार करो इसको, कोस ए कोस बी मतलब sine A cos B cos A sine B. तो किसका फार्मूला आ गया बेटा, साइन ए प्लस बी का, pi by four plus x का, और साइन से साइन खल्लास हो गया, pi by four plus x हमारा क्या आ गया, आंसर आ गया। ठीक है, ये बेटा हमारा क्या है, आंसर है। अच्छा, जो बच्चे आपके साथ वाले हैं, जो जानकार है, साथ में सिलेबस कर रहे हैं बेटा, उनको ये बोलो साथ में तो मैट्रिक्स पढ़ें और साथ में इनवर्स पढ़ें, क्योंकि ये दोनों कवर हो जाएंगे। क्योंकि एक एक लेक्चर तो पढ़ना आपने, इतना काम कर सकते हो आप, दोनों लेक्चर का काम कर सको। अगर आपने कहीं ट्यूशन लगा रखा होता तो ट्यूशन का भी करते, और स्कूल में जाते तो स्कूल का भी कर सकते, और स्कूल में जाने के बाद भी थक जाते और ट्यूशन से आने के बाद भी थक जाते। अब वो थकान वाला टाइम भी तो कम हो गया आपका, घर बैठे आपने करना क्या है, पिछला भी साथ में कवर कर सकते हो और अगला जो काम है वो भी साथ में कवर कर सकते हो। तो क्योंकि इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक जो टर्म है, ये फंक्शन है, मैट्रिक्स के साथ इसका कोई लेना देना नहीं, इसके अलग फंक्शन और उसके क्या है, अलग फंक्शन है। तो दोनों के दोनों चैप्टर आप एक साथ इकट्ठा स्टार्ट कर सकते हो। तो आगे बढ़े क्वेश्चन की तरफ। Tan inverse one by two plus tan inverse one by three is equal to pi by four. Tan inverse one by two plus tan inverse one by three is equal to pi by four prove करना है। अच्छा, ऐसी ऐसी तस्वीर मैंने आज बनाई है एक, अपने वाइट बोर्ड के ऊपर ऐसी ऐसी तस्वीर बनाई है, एक बनाई है, ये रही। टेन इनवर्स एक वैल्यू एक्स और बेटा क्या एक वाई, कुछ कहानी नहीं है, फार्मूला याद होना चाहिए, फार्मूला याद होना चाहिए। Tan inverse x plus tan inverse y क्या हुआ, tan inverse x plus tan inverse y one minus के tan inverse x tan inverse y. ठीक है, एलसीएम लें, सिक्स आ जाएगा, थ्री प्लस टू फाइव हो गया, सीधे लिख दिया भाई मैंने, three into two six, one minus one by six, six one जा सिक्स या छः एक कम छः, जैसा आपको अच्छा लगे भाई, छः में से एक गया तो पाँच बाई छः।
Tan inverse five by six से पूरे की पूरी टर्म कैंसिल होगी। टेन इनवर्स के पास क्या बचा बेटा, वन बचा। हम डायरेक्ट भी सोच सकते हैं टेन इनवर्स वन की वैल्यू पाई बाई फोर होती, या टेन इनवर्स वन को टेन पाई बाई फोर लिख देंगे। अब एक बात बताओ भाई, बातें दिवाली की हो और होली का जिक्र करने लग जाए साथ में तो वो तो बात बनेगी नहीं। अब वन वैल्यू है, आप कहीं ये सोचने लग जाओ वन तो साइन नाइन्टी की होती, फायदा क्या, बाहर कौन बैठा, टेन इनवर्स। ऐसी वैल्यू सोचेंगे, टेन इनवर्स है तो टेन की सोचेंगे, साइन इनवर्स है तो साइन की सोचेंगे, और कोस इनवर्स है तो कोस की सोचेंगे। और ऐसा कोई नहीं है, बात तो मेरी भी सही, अरे सही तो है, साइन टेन को कैसे खत्म करेगा, खत्म हो ही नहीं सकता। हमें ये टर्म क्या करनी है, खत्म करनी है। इससे ये गई तो पाई बाय फोर हमारा क्या बचा बेटा, आंसर बचा। ठीक है, छोटे छोटे क्वेश्चन है, क्वेश्चन मैंने ज़्यादा लिखे हैं, सारे नहीं करवाएंगे, कंसेप्ट में आपको सारी बातें समझा दी। अब बस आपको ये फार्मूला दिखेगा और इस फार्मूले का क्या करना है, यूज करना है। अब मैं बात करूंगा अगर चार टर्म दे रखी हो तो कैसे सोल्व करेंगे। इसके कई पार्ट थे, इस तरह दो दो में वो कर लेना, तीन वालों का भी हिसाब बता देंगे, एक तो तीन का फार्मूला भी हो, कल बताएंगे हम, लेकिन आज आपको दो वाले से ही करना आपने। इन दो से एक टेन बना लो, एक तो इनसे बना लो, एक इन दो से बना लो, कितने टेन हो गए, दो हो गए, फिर दो को मिला दो, एक बन जाएगा। चार से हमें एक बनाना है, लेकिन कार्य विधि में हमने ये समझा हम दो टेन से एक बना सकते हैं। अब चार आ गए, चार से क्या कर लें बेटा, पहले इन दो से एक बना लेंगे, इन दो से एक बना लेंगे, कितनी सामग्री इकट्ठा होगी, दो, और उन दो से फिर क्या कर लेंगे, एक बना लेंगे। आप आगे की बात समझ गए होगे। तो ये tan inverse one by three plus tan inverse one by five plus tan inverse one by seven plus tan inverse one by eight is equal to pi by four. अब आप बच्चों ने क्या करना है <clears throat> इसी का, और हम तीन ही फार्मूले याद रखेंगे, tan inverse x plus tan inverse y का, cos inverse x plus y का, और sine inverse x plus y का। कोट की कोई ज़रूरत नहीं है, आ जाएगा तो टेन में बदल देंगे। ठीक है, तो इन दो से एक बना लेना बेटा, tan inverse one by three plus one by five, one minus one by three into one by five, tan inverse one by seven plus one by eight, one minus one by seven into one by eight. Calculation कर लेना आप, इतनी मुझको आती नहीं, आपको ज़्यादा आने लगी भाई, क्योंकि कैलकुलेशन करने में बहुत बड़ी समस्या है आपके लिए, मेरे लिए नहीं है, किसके लिए, आपके लिए। लेकिन आपको समस्या से अवगत करवाएंगे तभी तो आप आगे बढ़ोगे बेटा। इसका एलसीएम लेके सोल्व करके एक टेन इनवर्स की टर्म आ जाएगी, इसका एलसीएम लेके निचोड़ करके एक टर्म आ जाएगी। फिर एक ऐसा जादू, फिर एक ऐसी तस्वीर यहाँ पे लगा रखी है, फार्मूला है ये। इस फार्मूले का यूज करके फिर एक टर्म बना देंगे, वो वन बचेगा और वन को क्या लिख देंगे, वैसे ही पिछले क्वेश्चन की तरह पाई बाय फोर लिख देंगे। ठीक है, ये क्वेश्चन भी हो जाएगा बेटा, ये भी हो गया, ये भी हो गया। अब कोट इनवर्स की बात करें, कोट का तो फार्मूला ही नहीं बताया हमने, अब फार्मूले कोट के भी याद रखने पड़ेंगे, ऐसा नहीं है। हमने क्या सीखा, टेन को कोट में बना सकते हैं और कोट का वापस क्या बना सकते हैं, टेन। अगर मैं इसी फार्मूले की बात करूं तो इसकी तस्वीर को हम मन की आंखों से ऐसे देख सकते हैं। कोट इनवर्स सेवन है ना बेटा, उसको मैं क्या देख सकता हूं, टेन की नज़र में tan inverse one by seven. क्यों देखूंगा, फार्मूला मुझे टेन का आता, क्यों मैं कोट का याद रखूं, टेन के वाले से ही काम चल जाएगा। बस मेरे को एक विधि सीख ली कि कोट को टेन कैसे बनाना है। आगे की बात करें, cot inverse one by eight plus cot inverse one by eighteen और कोट इनवर्स, अरे टेन इनवर्स, वहाँ पे तस्वीर बदलो ना आप, टेन बदल जाएगा, और इज इक्वल टू में tan inverse one by three, तीन है। आप बच्चे ऐसा कर सकते हो, इस फोर्थ टर्म को भी इधर लिया, वो या तो जीरो के इक्वल रिजल्ट बचेगा, अदरवाइज इन दो से एक टर्म बना लेना। इसको ये कह देना भाई आप थोड़ा इंतज़ार करो, हम पहले इन दो का समाधान कर लें, फिर तीसरी टर्म आ जाएगी आपके पास, दोनों को जोड़कर फिर एक टर्म आ जाएगी, वो रिजल्ट हमारा इसी के इक्वल आएगा। ऐसे हमारा बेटा क्या होगा, आंसर आ जाएगा। ये साइन का है बेटा, कुछ नहीं करना, जैसे मैंने ये सजाए ना इस फार्मूले में, इस तस्वीर में, ऐसे ही ये बेटा हमारा x और ये क्या है y, इसके पास ले जाएंगे, इस डॉक्टर के पास, कि इस बार आपके पास ये टर्म आई है, इसमें रखेंगे एक x एक y, बस ये फार्मूला, फार्मूले की कैलकुलेशन करेंगे, वो हमारा रिजल्ट आएगा। तो ये क्वेश्चन और ये क्वेश्चन आपका हो जाएगा। Two tan inverse one by two plus tan inverse one by seven, इसकी मैं थोड़ी सी बात करूं तो क्या रिजल्ट आएगा, ये सोल्व करवा देते हैं आपका, ठीक है। और पिछला काम आप साथ के साथ करते रहिए भाई, लेक्चर भाई कई बार लेट हो जाता तो आप अगले दिन सुबह देख लेना, क्योंकि अब लेक्चर का टाइम यही रहेगा आपका, लगभग आपको दो बजे के अराउंड मिलेगा, क्योंकि लेक्चर बनाने तो बेटा अब दस ग्यारह ग्यारह बजे लगते हैं, और फिर क्या होता है कुछ ऐसी वही वही बात है, खेत वाली समस्या हो जाती है, उसके बाद ही लेक्चर बना पाते हैं, तो वो जाके दो या तीन बजे तक अपलोड होता है। तो आपको हर रोज़ दो या तीन बजे ही लेक्चर मिलेगा। अगर कई बच्चे शाम को नहीं पढ़ सकते तो वही लेक्चर सुबह पढ़ लेना, क्योंकि अगला लेक्चर कितने बजे तक आएगा, दो या तीन बजे तक ही आएगा, वो देख लेना बेटा, आपकी रूटीन है। वही बात है, ऐसा भी नहीं कई बच्चे ऐसे भी कर सकते हैं, एक दिन काम हो गया दो लेक्चर एक दिन में भी देख सकते हैं, तो भी आप क्या कर सकते हो, इस चीज़ को कवर कर सकते हो। अब हमारे पास एक फार्मूला है टू टेन इनवर्स, ठीक है, लेक्चर थोड़ा सा बड़ा ना हो जाए इसलिए मैं इसको जल्दी जल्दी बता दूँगा आपको। वन बाय सेवन, आधे बच्चे तो यही देखते हैं सबसे पहले लेक्चर कितने मिनट का है। अगर चालीस से थोड़ी सी भी ऊपर होगी ना, तीस या पैंतीस से भी ऊपर होगी ना, सोचेंगे बहुत बड़ा है भाई, इतनी देर तो हमारे से नहीं पढ़ा जाएगा। ठीक है, तो हम कम शब्दों में इस क्वेश्चन को कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे बेटा। टू टेन इनवर्स आ गया, हम टेन को टेन में तभी ऐड कर सकते हैं जब इसका कोफिशिएंट वन हो। अगर इसका दो है, चार है, छः है, आठ है, हम इसको सोल्व नहीं कर सकते। क्या करेंगे, इसके इलाज के लिए एक टर्म और है, टू टेन इनवर्स से एक टर्म बना दी। अरे क्या मतलब है इसका, इसका मतलब तो ये था बेटा, ऐसी ऐसी दो टर्म है, यहाँ पे x प्लस वाई का लगा दो तब भी सोल्व हो जाएगा, x प्लस वाई का लगाओ यहाँ पे फार्मूला तब भी सोल्व हो जाएगा, या सीधे ही किसका बना दें हमें, टू टेन इनवर्स एक्स का। पहले टू टेन इनवर्स को टेन में बदलेंगे तो बेटा tan inverse, two tan inverse को टेन में बदलेंगे, जो भी वैल्यू उसका डबल, जो भी वैल्यू है उसका डबल, वन बाय टू का डबल करूंगा तो बेटा वन, वन माइनस उसका square one by four plus tan inverse one by seven, four LCM आ जाएगा, फोर ऊपर चला जाएगा, four by three tangent inverse plus tan inverse one by seven, दोनों को ऐड कर लेंगे बेटा, फिर एक टेन की टर्म आएगी, लेकिन इक्वल में क्या है, साइन इनवर्स इकतीस बाई पच्चीस रूट दो। अब क्या होगा, इसको ऐड करके मैं एक टेन की टर्म ले आता हूँ, four by three plus one by seven, four one minus four by three into one by seven, इसकी मल्टीप्लाई करके एक टेन इनवर्स की टर्म आएगी। लेकिन बेटा उस टेन इनवर्स से हमने किस में जाना है, साइन इनवर्स में। कल वाले जो पहली एक्सरसाइज थी उसके सेकंड या थर्ड फोर्थ क्वेश्चन में ऐसा आया था कि हम टेन होता साइन चाहिए था, कोस होता टेन चाहिए था, उसी तरह की स्टेज पे पहुंच गए। जो ये टेन इनवर्स का रिजल्ट आएगा उसको हम ट्रायंगल रूल से किसमें कन्वर्ट कर देंगे बेटा, साइन इनवर्स में कन्वर्ट कर देंगे। ठीक है, किसमें कन्वर्ट कर देंगे हमारा, साइन इनवर्स की टर्म में कन्वर्ट कर देंगे। ठीक है बेटा, किसकी टर्म में कन्वर्ट करेंगे, साइन इनवर्स की टर्म में। वो आगे आपने खुद करना पड़ेगा भाई, क्योंकि एक क्वेश्चन और बचा हुआ हमारे पास और टाइम लेक्चर का कंप्लीट होते हुए है, तो इसलिए थोड़ा सा कुछ ही बातों में उसको भी हम कंप्लीट करें। आगे सोल्व कर लेना बेटा, अगर किसी की प्रॉब्लम है समझ में ना आए तो व्हाट्सएप नंबर आपके पास होगा, आप व्हाट्सएप कर सकते हो। ठीक है, तो व्हाट्सएप पे हम आपकी प्रॉब्लम का बेटा सॉल्यूशन भेज देंगे। एक है cos inverse two sine inverse root में one minus x by two, इसके आगे एक हिस्सा और है two cos inverse one plus x by two. ये कहता है क्या ये सभी बातें इक्वल है, कोस इनवर्स के साथ एक्स आएगा बेटा, यहाँ पे एक्स आना चाहिए, एक्स के बगैर तो होएगा नहीं है। ठीक है, ये कहता है कि ये तीनों रिजल्ट आपस में इक्वल है। कल हमने देखा रूट में कभी भी आ जाए कोई टर्म वन माइनस एक्स आ गई तो क्या लिखेंगे उसको, स्क्वायर वाले थे भाई tan sine square tan square ये था, और जब भी बगैर पावर का था तो हमेशा एक्स की जगह बेटा क्या रखते थे, कोस थीटा। हम एक्स की जगह क्या रखते हैं, कोस थीटा रख के एक बार हम इस रिजल्ट को सोल्व करेंगे, हम इसको इसके इक्वल प्रूव कर देंगे और ये वाला भी इसके इक्वल प्रूव कर दें तो तीनों रिजल्ट आपस में क्या हो जाएंगे बेटा, इक्वल हो जाएंगे। देखिए क्या सामने आएगा, टू साइन इनवर्स एक्स की जगह वन माइनस कोस थीटा रख दिया बाई में टू, और कल एक फार्मूला पढ़ा था वन माइनस कोस थीटा का two sine square theta by two, two से टू क्या हो गया cancel, two sine inverse sine square का sine theta by two, sine से साइन गया टू इंटू में थीटा बाई टू, टू से टू गया, क्या बचा बेटा थीटा। थीटा किसको माना था, x is equal to cos theta था, तो थीटा की वैल्यू क्या आ जाएगी, कोस इधर भेज दो इनवर्स बन जाएगा, थीटा की वैल्यू क्या आ गई बेटा कोस इनवर्स एक्स। ये भी कोस इनवर्स एक्स है और ये भी कोस इनवर्स एक्स, सेम ऐसे ही चलेंगे। इसमें साइन था, इसमें क्या है कोस है, सेम चलेंगे। देखो इसमें क्या होगा, एक्स की जगह कोस थीटा रख दिया जाएगा बस। फार्मूला इस बार वन प्लस कोस है तो किसका फार्मूला बनेगा, ये सबसे इंपॉर्टेंट तीन फार्मूले नहीं बताए थे थर्ड लेक्चर में कि भाई आपके सबसे इंपॉर्टेंट फार्मूले बहुत जगह ये यूज होंगे। वन प्लस कोस का two cos square theta by two, ठीक है, टू से टू गया, two cos inverse cos theta by two, cos से कोस गया, two theta by two, two से टू गया, क्या बचा बेटा थीटा, थीटा की वैल्यू क्या है कोस इनवर्स एक्स। तो सारे रिजल्ट आपस में क्या हो गए, इक्वल आ गए। हमारा क्वेश्चन नंबर पाँचवां, छठा और सातवां इस लेक्चर में क्या हो गए बेटा आपके कंप्लीट हो गए। तो हमारे सात क्वेश्चन हो गए, तो हमारे क्वेश्चन है बेटा पंद्रह इस एक्सरसाइज में। तो आपके दो या तीन लेक्चर और लगेंगे जिसमें ये हम ये सोचें कि कंप्लीट हो जाए। तीन के भी चार बनाने पड़ गए तो चार लेक्चर भी बना लेंगे, ठीक है, घबराने की बात नहीं है। हम अगले जो बचा हुआ टाइम है उसमें बेटा हम क्या स्टार्ट करेंगे, आपका डेरिवेटिव स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो डेरिवेटिव में से तीन चैप्टर कोरिलेट हो जाएंगे डेरिवेटिव के, तो वो आपके साथ के साथ कवर हो जाएंगे। लेकिन उससे पहले आपके जो लिंक में बच्चे हैं, क्लास के बच्चे, उनको ये बोलो भाई ये पिछला सिलेबस जल्दी जल्दी कवर करो। लॉकडाउन के ऊपर बस बातें ही हैं भाई, स्कूल खुलेंगे खुलेंगे, खुलना बहुत मुश्किल है। जब लॉकडाउन था केसेस तो तभी बढ़ रहे थे, अब ओपन हो गया तो आप सोच सकते हो कितने सारे केसेस और बढ़ सकते हैं। तो उसके ये मान के चलो आज की स्थिति पे ये कह रहे हैं कि स्कूल खुलेंगे, अगर दस या पंद्रह दिन के बाद और भयानक हो जाती है तो उसके बाद स्कूल क्या करने पड़ेंगे बेटा, बंद करने पड़ेंगे। अमेरिका में तो पूरा ये पहले ही कह दिया कि भाई कई राज्यों में तो कि पूरा सेशन ही क्या वहाँ पे स्कूल का लॉकडाउन है, स्कूल नहीं खुलेंगे। तो हमारे भी वो स्टेज आ जाएगी, क्योंकि जो एक्टिव केस है वो बावन कुछ है, लेकिन जो कंफर्म केस हुए थे अब तक वो नब्बे हज़ार के अराउंड जा चुके हैं। तो आंकड़ा बहुत बड़ा हो गया अपने आप में वो, कि ठीक होने वाली बात अलग है, लेकिन कितने लोग संक्रमित हो चुके हैं नब्बे हज़ार के लगभग, और एक या दो दिन में कितने हो जाएंगे, लाख हो जाएंगे, रफ्तार इतनी ज़्यादा होगी। तो ये मान के मत चलो स्कूल खुलेंगे ये खुलेंगे, वो अलग बात है। और टाइमिंग भी ऐसे कह रहे पंद्रह बच्चे एक दिन बुलाओ, पंद्रह एक दिन बुलाओ, कैसे सिलेबस कराएंगे आपको ही पता। फिर तो आपने चैनल से ही जुड़े रहना है, अपने साथ वालों को बोलो कि भाई तीन या चार चैप्टर हो चुके हैं, आप साथ साथ पढ़ो, ठीक है। सिलेबस इसी तरह चलेगा आपको क्लास की तरह, मतलब कोई दिक्कत नहीं आने देंगे। आती है तो आप बच्चे बता भी सकते हो, हम उसका सॉल्यूशन करने के लिए तैयार हैं। आप है तो चैनल है, ये बात हमने पहले भी कही थी, अगर देखने वाले नहीं तो फिर चैनल का बेटा इस चैनल का कोई फ़ायदा नहीं है। तो आपका स्वागत रहेगा आपके चैनल में हमेशा। अगर आपको वीडियो जो ये लेक्चर है अच्छा लगा हो तो बेटा इसको लाइक कर देना, शेयर कर देना, और अपने साथ वाले बच्चों को बोलो भी ज़्यादा से ज़्यादा कि सिलेबस करें। मैं उनकी बात कराऊँ, अगर जिस तरह कई बच्चे अभी इनवर्स छोड़ रखी उन्होंने, ये सोच रहे होंगे बाद में करें, क्योंकि वो तो इस लेक्चर तक पहुँचे ही नहीं होंगे। ये बात मैं उन बच्चों को कह रहा हूँ जो हर रोज़ लेक्चर पढ़ते हैं, सुनते हैं, वो अपने साथ वालों को बोले कि भाई जिसका क्लास वाला दूसरा बच्चा भी कर रहा है तो उसको ये बोलो कि भाई सिलेबस आप इनवर्स भी साथ में करो, ठीक है। कि सर ऐसा कह रहे थे कि इनवर्स साथ में करोगे तो जल्दी से दोनों सिलेबस हो जाएंगे, तो उसमें डेरिवेटिव में आपके सामने कोई समस्या नहीं आएगी, ठीक है। तो आपका बेटा बहुत बहुत धन्यवाद जो आप हमारे साथ जुड़े हुए हो। ओके बेटा।